हेलो फ्रांक्स लव टिप्स यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिस्से स्वागत है आज का वीडियो दोस्तो जो लोग प्यार करना चाते हैं और सच्ची और अच्छी रिलेशनसिप में रहना चाते हैं उनके लिए बहुत ही खास है क्योंकि आज के इस वीडियो में पांच एसी में गलतिया बताने वाला हूँ अगर आपने वह गलतिया की तो आपका प्यार असफल होगा आपके संबन में आपको असफलता मिलनी पक्की बात है दोस्तो इस वीडियो को देखने के बाद क्या होगा सबसे पहला तो आप अपना प्यार बचा पाएंगे दूसरा क्या होगा कि आप अपने प्यार को और बहतर बना पाएंगे क्योंकि गलतिया आपने समझ ली तो वो नहीं करेंगे इससे आपका प्यार आपका संबन एक लेवल अप जाएगा अच्छी तरह से ग्रोव करेगा तो चलिए बिना टाइम गवाए फटा फट से वीडियो को आगे बढ़ाते हैं तो दोस्तो चलिए देखते हैं पांच ऐसी गलतिया जो आपने की तो लड़कियों से आपको दूर ही होना पड़ेगा दोस्तों जब आप किसी लड़की से रिष्टे की शुरुआत करते हैं उसका फॉन नम्बल लेते हैं, बाच्ची सुरू करते हैं, मिलना शुरू होता है उस समय आप कुछ ऐसी गलतिया कर ही बैठते हैं, कि आपका संबंद खतम हो जाता है शायद अंजाने में हो जाता है, इसलिए दोस्तों चल ये, फटा-फट से पांचवी गलती जो मैंने रखी है देख लेते हैं, आप फॉन पर, वाट्सप पर सबसे ज़्यादा मैसेज लिखते हो लड़की के साथ आपको बात करनी है, ऐसा नहीं है कि उनको इन मैसेज में कोई इंट्रेस्ट है आप उसको दिन के दस मैसेज बेच कर, उसका गला दबा रहे हो दोस्तों उसको interest है तब ही बात करें बार बार उसे torture ना करें message बेज कर और दोस्तो कभी कभी क्या होता है कि आपने समझ लो कि एक लड़की को एक message बेजा फिर 15 में तक वो phone या फिर reply नहीं करती तो आप क्या करते हैं बार बार message करते हैं एक example देख लेते हैं जैसा कि आपने message बेजा कि इनसान irritate हो जाता है इसलिए ऐसे बार बार लिखकर message बेजना गलत बात है चौथी गलती है आपको सुनकर सायद थोड़ा अस्चरिय होगा तो चलिए देखते हैं चौथी गलती है गिफ्ट खरीदना तो आपकी लड़की का प्यार खरीद नहीं सकते हैं आप गिफ्ट दे दोसिस हो रही है दोस्तों ऐसा भी कई बात देखा गया है तो दोस्तों आप समझ रहे मैं क्या कहना चाता हूँ अगर आपको उसको गिफ्ट देना ही है तो पहले से जान ले कि वह आपको प्यार करती है नहीं उसके बाद यह decision ले तो तीसरे नंबर पर जो गलती मैंने जाते हो आप उसके साथ फ्लट नहीं करते हो कभी गले में बाहर डाल कर नहीं चलते हो और प्यार की कोई बात नहीं हो रही और आप ऐसे ही बाते कर रहे हैं तो यह बाते गलत होगी यह बहुत ही बड़ी गलती होगी आपके प्यार को असफ़ल करने की सिलिए दोस्तों यह गलती ना करें दूसरे नंबर पर जो मैंने गलती रखी है वो है उसके लिए हमेशा हाजिर रहना लड़किया बोलती है कि चलो आज पिच्छर देखने चले चलो आज पिकनिक चलते हैं कोई पोग्राम बनाते हैं और आप उसे टाल दे तुरंत हा मत बोले उसके बारे में आता है लेकिन दोस्तो हर बार हा बोलते जाएंगे तो वो हाजिर पना अच्छी बात नहीं होगी उसको आपको पाने के लिए आपके समय के लिए मेहनत करने दो दोस्तो नंबर वन पर जो सबसे बड़ी गलती मेरे इसाब से है जो मैंने रखी है उसके संबंदों के बारे म जाता है जलन से बरपूर है साइज मुझे मारे भी मुझे कही जाने न दे अपने मन का करने न दे दोस्तो ऐसी फिलिंग एक लड़की को आती है अगर ऐसा बोल बोलके जितना आप उससे अपने साथ रखना चाहेंगे उतना जल्दी वो आपसे दूर बागेगी और आपका प्यार असफल हो जाएगा तो दोस्तो पाँचों गलति आपको समझ में तो आ गई न अगर समझ में ऐ गई तो आप कभी भी प्यार में असफल नहीं होंगे तो चलिए वीडियो के एंडिंग में एक एप्रिसेटिग कोमेंट पिक कर लेतRE दोस्तो मैंने एक वीडियो डा अगर आपको अपने प्यार को सफल न बनाना हो तो तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों फ्रेंट्स वीडियो को देख रहे सारे बॉइफ्रेंण गर्ल्फ्रेंट रांजा मचनू लेला जो भी हो वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ सेर कीजिए ताकि वो भी ये पांचों गलतिया करने से बचे कोई सवाल या सुजा हो तो मुझे कॉमेंट करके जरूर बताईए मैं पढ़ना चाहूंगा थेंकि दोस्तों नो बैटर लिव बैटर